हलो एव्रिवान वेल्कम बाक टू दे चानल काई साज हम बात करने वाले हैं कि इंडोनेशन होर मोवी के बारे में तो इसका नाम है था हॉंटिड होटेल इस मोवी की कानी बहुत ही जादा अच्छी है जिसमें गोस्ट एक होटेल रूम को हॉंट करने लग जाती हैं और काफ निंगरॉम फर्स जे अपनी जॉब के लिए जा रही थी होटेल के अंदर जाते हैं उसे होटेल की ओनर सुक्ति नहीं मिलती हैं चुकि निंगरॉम को second floor की सफाइए करने के लिए कहती हैं पर इसके साथ ही हो दो बार उसे one भी करती हैं कि उसे third floor पर nahी जाना है जिसका प्रजूद भी हो वहां पर आवाज का पीछा करते हुए चली जाती है वो थर्ट फ्लोर की कॉरोडर का दर्वाज अभी अनलॉक कर देती है फिर वो आवाज का पीछा करते करते एक ऐसे रूम के सामने पहुंच जाती है जो कि उस होटेल की सीरियल नंबर में था ही नहीं यन कि वो रूम सबसे अलक था और उस रूम से वो रोने की आवास आ रही थी जो सुनते ही निगरूम वहां सी डर कर भाग जाती है और इस त्री नाइट और मिडनाइट लाइन का मतलब आखिर क्या है यह हमें आगे पता चलेगा यहां से फिर हम तीन दिन बात का सीन देखते ह जहां पर निगरूम अपनी बेटी से डिनर टेवल पर बात कर रही होती है वो अपनी बेटी को बता रही थी कि जब से उसने होटेल में उस वाइट स्किन वाली लड़की को देखा था और उसकी बात सुनी थी तब इसे उसके साथ काफी कुछ अचीब हो रहा था जैसे कि परोसी ने अपने पैर पर स्कूरू डाइवर से स्टाब कर लिया था और निगरूम की आँटी ने होस्पिलल की चट से कूद कर आत्मात्या कर ली उनकी क्याट भी बिना किसी रीजन की मर गई थी जो सब सुनकर उसकी बेटी कहती है कि ये सब बस उनका वहम है क्योंकि उन निगरूम अपनी बेटी को कुछ नहीं क्या पाती और उसकी बेटी उसे सोने से पहले प्रेयर करने के लिए कहकर वहाँ से चली जाती है क्योंकि उन्हें बात करते करते बहुत रात हो चुकी थी जिसके बाद हम देखते हैं कि निगरूम अपनी रूम में चाकर प्रेयर कर तो वाइट स्कुिन वाली लड़की उसके पीचे लार्ज मिररर से निखार आती हैं वो उसकी तरह बढ़ी रही थी पर निक्रूम उसे देखन पाती जिसके बाद वो लड़की निंगरूम को हांट करना शुरू कर देती है जहाँ पर निंगरूम को उस लड़की की शाड़ों भी नजार आती है और जैसे उस रात के बारा बचते हैं तो वो लड़की निंगरूम के सामने आकर उसके पूरे शरीर से उसकी स्किन को बहुती बहरेमी से कीच कर मार डालती है जब निंगरुम की बेटी अपनी मॉम की आवाद सुनकर वहां तक पहुंचती है उससे पहले निंगरुम मर चुकी थी और उसे ऐसी हालत में देखकर वो काफी सा ड़ जाती और ये सीन यहीं पर कट होता है अब हम यहां से तीन दिन बाद का सीन देखते हैं जहां पर राइन और फे नाम की दो सिस्टर्स अपनी ग्राण मदर सुकनिती के घर पर जा रही होती है क्योंकि असल में राइन और फे की डाड की दो महीने पहले डेथ हो चुकी थी और उसके डाड ने अपने बिजनेस के लिए जो लोंस लिये थे उन्हें राइन और फे नहीं कर पाए थे तो इसकी वज़े से उन्होंने अपनी डाड का घर बेश दिया था दोनों अपने ग्रांड मदर ग्रांड फादर जिनका नाम सुकनीती और गार्नीतो है उनके साथ एमबर होटेल में रहने के लिए जा रही थी क्योंकि एमबर होटेल ही उनकी डाड की आखरी निशानी थी उनके डाड ने उन्हें पहले कभी भी उस होटेल के बारे भी नहीं बताया था जहां पहुंचते ही सुकनीती और गार्नी तो अपने ग्रांच चल्लोंस का बहुत ही अच्छी से वेलकम करते हैं वो बहुत ही खुश भी थे क्योंकि राइना और फे बहुत टाइम बाद वहां पर आये थे जहां सुकनीती उन्हें बताती है कि उन लोग का घर भी होटेल से ही कनेक्टेड है ताकि वो लोग होटेल की रोम से वाँ की विंडोस पर नज़र रख सके इसके बाद सुकनीती राइना को उसकी डाइट की कुछ चीज़े देती है और ये भी समझाती है कि अब राइना को ये वो होटेल समालना है क्योंकि वो पहले भी किसी होटेल में मैनेजर रह चुकी थी इसलिए वो राइना को होटेल की डॉकिमेंस भी दे देती है आगे हम देखते हैं कि सुकनिती राइना और फेक हो भी यही बात समझाती हैं कि वो होटेल में कहीं भी घूम सकते हैं पर उनका थर्ड फ्लोर पर चाना मना है क्योंकि वहां पर रेनोवेशन का काम चल रहा था और वकर चुट्टी पर चले गए हैं तो इसकी वज़े से वहा बात करता है जाब वो उसे सेफ रहने के लिए कहता है और बताता है कि उनकी सिटे में कुछ दिन पहले एक लेडी की बहुती बुरी तरीकी से मौत हो गई और क्योंकि अर्दो एक न्यूज रिपोर्टर था तो वो इस केस पर इंवेस्टिगेट कर रहा था जाब वो राइ वो रेंस ने उसे इस सब के बार में कुछ भी नहीं बताया था जिसके बाद अब अर्दो और राइना दोनों साथ में होटेल चले जाते हैं जहाँ पर अर्दो सुकनिती से पूछता है कि नंग्रूम वहाँ पर कितने टाइम से काम कर रही थी तो बताती है कि उसे वहाँ पर जॉइन की कुछ ही दिन हुए थे इसके अलावा निग्रूम के साथ क्या हुआ था वो इसके बार में कुछ भी नहीं जानते हैं जिसके बज़े से जादा है वीरेंस इखटा करने के लिए अर्दो अब होटेल में एक रूम ले लेता है और वही रुकने कर डिसाइड कर लादि थे आगे हम देखे हैं कि राथ को फट औ रहना साथ में बैटे हुए थे जहां फटे करने के बाद रहना से कहते हैं कि उसका और अर्दो के ब्रेक-प वे छे मईने हो गये हैं पर रहना ने उसे जुटबोल कर ब्रेक-प किया कि वह से के साथ नहीं रहा गहां Bi gev उसके वज़े से वो अपनी लाइफ में बस एक अच्छे पार्टनर और अपने खुद की बच्चे को चाहता था लेकिन वो कभी भी मदर नहीं बन सकती इसलिए उसने उसकी भले के लिए उसे ब्रेक अप कर लिया जो सुनकर फेहों से कहती है कि उसके साथ हमेशा से ही बहुत कुछे तो वहाँ पर कोई भी नहीं होना चाहिए था जहा रायना भी निगरुम की तरह कोरीडर के दर्वाजे को खोलने की कोशिश करती है जहां लॉक लगा होने के वज़ज़ से वो उस रूम के दर्वाजे को तो तोड़कर अंदर चेली जाती है उसे भी अब यहाँ प कि शायद वो लड़की उस होटेल की कोई गेस्ट है पर इस लाइन के बार में वो पूरी रात सोचती है अगले दिन अब जब वो फेक को स्कूल छोड़ने के लिए जा रही थी तो कार के मिरर पर उसे वन लिखा हुआ दिखाई दीता है जिसका मतलब था फर्स डे और वो उस से किसी की रोने की आवाज भी आ रही थी इसलिए वहां पर रुकी होई गेस्ट को चेक करने के लिए चली गई कि वो ठीक है या फिर नहीं जहां उसके मन में एक और डाउट भी था कि अगर थर्ड फ्लोर पर कोई गेस्ट रुका हुआ है तो सुकनिती ने उसे जूट क्य क्यों बोला कि वहां पर रेनुवेशन का काम चल रहा है पर यह सब सुनकर सुकनिती बहुत सब्सक्र रह जाती है क्योंकि वह थर्ड फ्लोर के बार में कुछ तो भयानक जानती थी और वह नहीं चाती थी कि राइना वहां पर जाकर दर्वाज से को खोले पर वह इस वक्त उनके होटेल में आने वाली है क्योंकि निंगरुम की बेटी ने उनकी होटेल में उसकी मौम की साथ हुई सारी चीज़े बता दी है जो इसकी वज़े से पुलिस इंवेस्टिगेशन करना चाती है जिस पर सुकनिती रोते-रोते गार्णीतों को भी बता देती है कि अब कु इस भी आ चुकी थी तो होटेल की सारे गेस डर की वज़े से होटेल से चेक आउट करा लेते हैं तब भी रायना भी वहाँ पर पहुंचती है जहां वो सभी गेस्ट को जाते वे देकर कंफ्यूज थी और दो भी वहाँ पर मौजूद था तब रिसेप्शन टेबल पर रख रॉप सकी वर्णी की अवज आती है तो वोश्रूम की तरह बढ़ती है और देखती है कि वौश्रूम में तो कोई भी नहीं था तब भी उसे वापस से कौल आता है चाहां कौल पर उससे कोई लड़की डरानी लग जाती है और गयती है कि अगर वो वह वाँज रूम में न और देखते ही देखते वो कार्पेट की नीचे आ जाती है ज़र राइना उसका फेस देख लेती है और यह वही वाइट स्किन वाली रड़गी थी जिसकी आँखे बिल्कुल रड़ थी जो देखकर राइना बहुत जाया डर जाती है वो जल्ली से अब रूम से बाहर आती है जहां उसी वक्त अर्दो भी पहुँच जाता है वो यहाँ पर उसे समाल लेता है वो अब यहाँ पर उसे सब कुछ बताती है तो अर्दो रूम को चेक करने के लिए अंदर जाता है पर अंदर सब कुछ बिल्कुल सही जगा पर रखा हुआ था और वहाँ पर कोई भी नही और आप सुकनितियों और गार्णितों को रायना और अर्ड्यों के सामने सब कुछ बताने ही पर जाता है कि 6 सल पहले वो लोग फाइनेंशिली बहुत सादा वीक हो गए थे तो रायना के डाड ने उने वो होटेल की बार में बताया कि उसने एक होटेल खरीद रखा है और उसके पेरेंस चाहिए तो वो होटेल ओपन कर सकते हैं और उसे जो भी पैसे है उससे अपना घर चला सकते हैं पर जब गार्णितो और सकने थी उस होटेल में आए तो उसकी कंडिशन बिल्कुल भी अच्ची नहीं थी तो इसके वज़ए से उन्होंने होटेल का रेनोविशन करवाया और जब एक वरकर थर्ट फ्लोर पर लाइट्स लगा रहा था तो उसे भी वहाँ बेना सीरियल नंबर वाले रूम से कि कि रोनी की आवाज आई उसने भी उस गेट को खोल कर उस वाइट स्केन वाली लड़की को देखा जहां उस लड़की ने उसे भी थ्री डेज और मिडनाइट बोला जिसके बाद से उस वरकर के साथ अजीब अजीब चीज़े होना शुरू हो गई और तीन दिरों मिडनाइ इस इंसिरन की बाद गारनितों और शकनी üzी ने होटेल के अंदर दागांग नाम के एक शमान को बुलाया चाहुँ शमन तक में येहं मत नहीं थी कि वह इस रोम के अंदर जा सकें उसने गारनितों और शकूनीति यही वज़ा थी कि वो लोग पूरे थर्ड फ्लोर को रॉक रखते थे जब तक निंग रूम ने उसे खोलने ही दिया था यह सथ सुनने के बाद अर्दो और रैना बहुत सा टेंशन में आ जाते हैं पर रैना खुद की सोचने के बज़ाए अपनी भेहन फे के बार में सोच रही थी कि उन्हें अब फे को उस रूम से दूर रखना होगा ताकि वो किसी भी हलत में वहाँ तक ना पहुँच पाए दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फे अपने क्लास्ट्रूम में होती है जाँ उसके टीचरों से बायलोजी लाब से कुछ चीज़े लेकर आने के लिए भेशती है तो वो अकेले बायलोजी रूम के अंदर चली जाती है जाँ उसे भी हजीब आवाजे आना शुरू हो जाती है जैसे कि उसे कोई आवाज लगा रहा हो तब लाब में रखावा यूमन स्टाचू अपने आपी जिन्दा हो जाता है और मूफ करके फेक की तरफ एक सीज़ा लेकर बढ़ने लग जाता है जो आपर फेक को बस एकी आवाज सुनाई दे रही थी कि वो भी मनने से पहले उस घोस्ट का पेन फील करेगी जो सब देख करो बहुत जार डर जाती है और लाब से चिलाते हुए बाहर आती है जो इसके वज़े से उसकी आवाज सुनकर लोग भी वहाँ पर इखटा हो जाते है और जब अपनी टीचर को बताती है कि अंदर रखे हुए स्टाचू मूव कर रहे थे तो टीचर खोद अंदर जाकर सब कुछ चेक करती है लेकिन वहाँ पर इससे कुछ भी नहीं था इसके बाद अफ़े घर आ जाती है जो आपर रहना वह से सबसे पहले सवाल यही करती है कि वो थर्ड फ्लोर पर उस रूम में गई थी या फिर नहीं इस पर उसे बताती है कि उसे भी वहाँ से किसी के रोनी की आवास आ रही थी तो वो थर्ड रूम में चली गई और उसे वहाँ पर वाइट स्किन वाली लड़की मेली यानि कि रहना ने जब थर्ड फ्लोर का दरवासा अनलॉक किया था तो उसके बाद वहाँ पर फिय भी चली गई थी और अब उन दोनों के पास जिंदा रहने के लिए सिर्फ तीन दिन बाकी थे इसलिए अब उस वाइट स्किन वाली लड़की के बार में पता लगाने के लिए राहना और अर्डो दोनों ही शमन दाकांग के पास जाते हैं जहांपर दाकांग से उन्हें पता चलता है कि उस लड़की की घोस्ट ने जरूर कुछ ऐसा चुपा रखा है जिस वज़े से वो इस दुनिया से मरने के बाद भी कनेक्टेट है और अगर वो उने सीक्रिट जानना है तो उसे उस लड़की का नाम पता करना होगा ताकि उसके नाम से ही वो उसके घोस्ट से कम्यूनिकेट कर सके जिसके बाद अब राइना और अर्दो बाकि सभी के साथ मिलकर उस लड़की के नाम के बार में सोचने लग जाते हैं तब भी राइना को अपने डाइड के लोयर का कॉल आता है जो उससे बताता है कि उस होटेल की डॉकिमेंस में राइना के डाइड का नाम है ही नहीं जो कि असल में जनूर था बलकि उसकी जगह पर वहां किसी बासकारा का नाम लिखा हुआ था यानि के राइना के डाइड ने उनसे अपना बदलावा नाम भी छुपाया था जो नाम गार्णितो और सुकनिती भी नहीं जानते थे कि आखिरे भास करा कौन है तब भी रायना को याद आता है कि उसके डाड ने एक बार उसे कहा था कि वो अपने मन में बहुत सरे सीक्रेट्स अकेले दबा कर रखे हुए हैं और उने वो अपनी नावल में लिखने के कोशिश भी करते हैं पर फिर भी वो हमेशा से सफ़ोकेटिट फील करते हैं यानि कि वो ज़रूर कोई बड़ा सीक्रेट उसे चुपा रहे थे और अब रायना सबी लोग को उसके डाड की नावल पढ़ने के लिए देती है क्योंकि उसे यकीन था करते हैं कि कही ना कही तो उसके डाड़े उस लड़की की बार में या फेर इस होटेल की पास्ट की बार में अपनी नावल के अंदर लिखा होगा पर पूरी नावल पढ़ने के बाद भी उने उसके अंदर से कुछ भी नहें मिलता जिसके बज़े से राइना अकेली उस रूम की तरह बढ़ती है क्योंकि आज तक बस सारी लोग उस रूम के दर्वाजी तक ही एंटर हुए थे और किसी ने भी उस रूम को अंदर से नहीं देखा था जिसका मतलब यह था कि जोरो उस रूम के अंदर कुछ होगा पर वो जैसे ही थर्ट फ्लोर के सामने पहुंचती है तो अर्दो और फे उसे रोकने के लिए आ जाते हैं क्योंकि वो उसे वहाँ पर नहीं जाने देना चाते थे ऐसा करने से उसकी जान को खत्रा हो सकता था लेकिन राइना उन्हें समझाती है कि अगर वो कुछ भी नहीं करेंगे तो वो वैसे भी तीशे दिन की मिडनाइट होते ही मारे जाएंगे इससे बड़ियाओने खुद को बचाने के लिए कुछ तो करना ही चाहिए इसलिए अब राइना और फे दोनों ये अंदर जाते हैं और अर्दो भार खड़ा रहते हैं क्योंकि अब तक वो उस रूम में नहीं गया था और उस पर वो थ्री नाइट्स और मिडनाइट वाला कार्स अभी तक नहीं लगा था इसके बाद हम देखते हैं कि फे और राइना अलग-अलग होकर उस रूम में एविडेंस ढूडने लग जाते हैं जाँ फे की नहीं जर एक सूखे वाइट फ्लार पर पड़ती है फिर वो रूम में बने बाथरूम को चेक करने के नहीं चाती है तो उस बाथरूम के मिरर में उसे वो लड़की नजर आती हैं जो कि उसे हॉंट कर रही थी दूशी तरफ राइना को बैट के आसपास एक पैंसिल बॉक्स के रहा हुआ दिखता है तो बैट के नीचे चेक करती है जहां उसे एक टूटी होई टाल के नीचे की स्वेपर का टुकडा मिलता है जिस पर इंजल लिखा हुआ था और इस टुकडे को वो समाल कर अपने पास रख लेती है फे को बताने जाने लगती है पर वो देखती है कि फे पोजेस हो चुकी थी और वो भी दिवार में अपना सर मार रही थी जो देखकर रेना उसे होश मिलाने की कोशिश करती है पर फे के चेहरे के पीछे एक और चेहरा आज चुका था वो यहां पर रेना पर हमला कर देती है और दिवार पर चर जाती है जो रहना के जोर से चिलाने की हवाज सुनते ही अर्दो भी उस रूम के अंदर आ जाता है और वो किसी तरीके से रहना को पोजेस फेस से बचाता है चाहँ वो खुद भी थोड़ा से इंजट हो गया था तब ही फेस तो ठीक हो जाती है पर अब ये तीनों ही अपने सामने उस लड़की के घोस्ट को देखते हैं जो कि वापस से वही थ्री नाइट्स और मिडनाइट वाई लाइन बोलती है और अब तीनों यहां से भाग कर निकल जाते हैं पर वहाँ पर उन्हें रैलाइस होता है कि असल में अब अर्दो भी उस रूम में आने के बाद कर्स में फस चुका था उस लड़की ने वो लाइन अर्दो के लिए ही बोली थी उसी वक्त बारा भी बच जाते हैं यानि कि अब फे और रैना का दूसरा दिन शुरू हो चुका था और अर्दो का अज पहला दिन था जिसके वज़स ही तीनों काफिजा एमोशन हो जाते हो और रोने भी लगते हैं आगे हम देखते हैं कि फेकोस के पेरों में बहुत सारी जोट लगी हुई थी तो रैना उसे रेस्ट करने के लिए कहती है दूसरी तरफ वर्दो को बताती है कि उस पूरे रोम के अंदर लड़कियों की बहुत सारी चीज़े पढ़ी हुई थी यानि कि वो लड़की वहाँ पर गैस पनकर नहीं आई थी बलकि वो वहाँ पर रहती थी शायद रैना के डार भी उसे बहुत ही अच्छी तरीकी से चानते थे इसलिए उन्होंने उस लड़की को वहाँ पर इतने टाइम तक रहने दिया चार रैना आप गाणनीतों और सुपनीती को उस पेपर की टुकडे की बार में बताती है जिससे देखकर ये दोनों उसी तरीके की और भी वेपर की टुकडे को लेकर आते हैं जो कि उन्होंने हर रूम की बैट की नीचे बहुत टाइम पहले मिले थे उन सब टुकडे उपर एक हैंड राइटिंग थी यानि कि वो एक लेटर था जैसे किसी ने टुकडे टुकडे करके पजल की फॉर्म में होटेल की हर रूम के अंदर रख दिया था जैसे ये वो लोग उस लेटर को जोडते हैं तो उन्हें उस लड़की के नाम पता चल जाता है जो कि जैस्मिन था वो लेटर जैस्मिन ने भासकर यानि कि रहना के डाट के लिए लिखा हुआ था कि वो उसे पाइन ट्री के जंगल में पहली बार मिली थी और वो उसके लिए बेस्ट टाइम था वो हमेशा से उसके साथ उन ट्रीस की तरह ही रहना चाती थी जो कि अटर्नल थे और वो इंजल भी भासकर कोई बोल रही थी जिससे कि अब ये तो उन्हें पता चल जाते हैं कि अगर वो पाइन ट्रीस के जंगल में जाएंगे तो वहाँ जरूर ने जैस्मिन के बार में कोई न कोई क्लू तो मिले गए इसलिए बर्दो और रहना पासी की जंगल में पाइन ट्रीस को धूरने के लिए निकल जाते हैं जाए उन पाइन ट्रीस के आसपास वही वाइट फ्लार्स भी नजर आते हैं यानि कि उन्हें वो जगा मिल चुकी थी जहां जैस्मिन और वासकर मिला करते थे पर अब रहना उस लेटर में लिखी हुई और भी चीज़ों को याद करती है और वो ये भी नूटिस करती है कि असल में उन फ्लार्स के रियल ओरीजन कहीं और से है इसलिए लेटर की अकॉर्डिंग वो लोग नौर्थ की तरफ बढ़ जाते हैं जहां वो एक नदी के किनारे पहुँच जाते हैं वह उने परजो नाम का एक आथमी अपनी बोर्ट से आता हुआ दिखता है जैसे वो उन फ्लावर्स के ओरीजन के बार में पूछते हैं कि आखिर वो फ्लार्स मेंनली कहां पर लगे होते हैं क्योंकि शायद जैसमीन उस जगा की रहने वाली थी तो परजो ने पताता है कि एक फ्लार्स उनके विलेज में मेंनली औरजिनेट होते हैं और उसके विलेज के नाम भी वाइल्ट प्लाव विलेज ही था जिसे कि अब रहना और अर्दो खोश हो जाते हैं क्योंकि वो शायद चच्चाई की बहुत जादा ग्लोस थे इसलिए वो परजो को उने विलेज की घर के हेड तक ड्रॉप करने के लिए कहते हैं तो वो उने अपने साथ लेकर चला जाता है चाहां पर अर्दो और रहना हेड से बात करने लग जाते हैं और उस होटेल में हो रही डेट्स के बार में बताते हैं पर जैसे ही अर्दो हेड को उस लड़की के अपेरेंस के बार में बताता है कि उस लड़की किसकी नेकतम वाइड थी और उसकी रेड आइस थी तो हेड यहाँ पर थोड़ा सा घबरा जाता है वो उन लोगो को यहां से ही कहकर निकाल देता है कि वो इस बार में कुछ भी नहीं जानता है अब बार बहुत तेज बारिश हो रही थी और वो लोग रिवर भी क्रॉस नहीं कर सकते थे तो पर जो उन्हें अपने घर रुखने के लिए कहता है जो रहना आर्डो बात कर रहे होते है रहना तो काफी जार डेप्रेस होती है क्योंकि उन्हें यहां से कोई भी क्लू नहीं मिला था और उनके पास अब सिर्फ एकी दिन बचा हुआ था रहना भी हाँ पर आर्डो को ये भी बता देती है कि जब उसकी मुम बिमार पड़ी और उसकी डार को कैंसर हुआ तब वो गौड से रोज प्रे किया करती थी पर फिर भी गौड ने उसे उसके पेरेंस को छेन लिया और अब जब वो मूववन करनी के लिए यहां पर आई तो यहां भी अब उसे अपनी फिय और अर्डो की डेत को देखना पड़ेगा जो बता कर वो रोने लग जाती है और बोलती है कि शायद गौड उसके साथ मजाग कर रहे है पर वो अर्डो से समझाता है कि उसके साथ इतने बुरी चीज़े हो रही है क्योंकि गौड उसे फ्यूचर के लिए तयार कर रहे है ताकि वो फ्यूचर में भी किसी प्रॉब्लम में फसे तो वो हार ना माने यूँकि अर्डो के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था जब उसकी वाइफ की डेथ हुई थी पर उसने गौड पर हमेशा यकीन रखा और प्रेयर की वो ये सब बात ही करी रहे होते हैं कि तब ही उन्हें हैड और उसकी वाइफ की लड़ाई करने की आवास आती है जिससे कि अर्डो को शक हो जाता है कि ज़रूर उसकी वाइफ कुछ न कुछ तो जानती है क्योंकि पहले भी जब वो लोग उससे बात कर रहे थे तो अर्डो ने उसकी वाइफ को चुप कर उनकी बाते सुनते वही देख लिया था इसलिए ब ये दोनों हेट की घर के अंदर घुज जाते हैं जहां देखने पर उन्हें उस वाइट स्किन वाली लड़की की एक पिंटिंग दिखती है तब ही हेट की वाइफ उन्हें बताती है कि ये लड़की हैसल में उनकी बेटी है फिर वो पार्जो को उन्हें सब कुछ बताने के लिए कियती है तो पर जो उने बताता है कि उस लड़की का असली नाम मैनर है जो कि मिडनाइट में हेट की खर में पैदा हुई थी और उसे एक रेर डिजीज थी जिसके वज़े से उसकी पूरी स्किन और उसके बाल सब कुछ वाइट थे इसलिए उसका नाम भी उन वाइट फ्लार्स पर रखा गया था जिसके वज़े से सबी लोग उसे डेविल स्ट्राइल भी बुलाया करते थे और कहते थे कि वो यूमन नहीं है वो डेविल है तो इसके वज़े से उसे स्कोल में भी बुली किया जाता था उसके डाट भी उसे बहुत जादा मारा करते थे और उसे कमरे में बंद रखते थे क्योंकि वो उनकी विलेज में रिस्पेक को कम कर रही थी तो इसके वज़े से मैनर अकेली ही रहनी लगी अपने दिमाग में ही गेम्स बनाती थी और खुद के साथ ही खेलती थी और डांस करती थी पर जब वो 20 साल की हुई तो वो घर से भाग गए उसके बाद से वो कहां गई है किसी को भी नहीं पता हेट तो किसी को उसके बाहर में विलेज में बात भी ही करने देते थे जो सब जानकर रहना और अर्दव आपस से होटेल आ जाते हैं और अब उन्हें मैनर का नाम में पता चल चुका था तो वो उसकी स्टोरी जानने के लिए दगांग को होटेल बुलाते हैं चाहांपर दगांग मैनर से कॉन्टाक करता है और उसके बाहर में बताता है कि असल में मैनर जब अपने घर से भाग गई थी तो पाइन ट्रीस के जंगल में उसे भासकर यानि कि रहना के डाड मिले थे भासकरने नहीं सिर्फ उसकी जान बचाई थी बलकि उसने उसे अपने होटल में रहने के लिए रूम भी दिया था और अपनी मॉम की कोई जोलरी भी थी क्योंकि वह कॉर्फन था और उसके पास बस अपने मॉम डाड की पुरानी मेमरी जी थी इसलिए अब वो उसे अपनी सबसे क्लोस बसन मानता था जिससे मैनर को काफी अच्छा फील हुआ बासकर और वो दोनों उसी होटल में रहते थे और देखते ही देखते उनमें प्यार भी हो गया था क्योंकि बासकर ने कभी भी उसे ये फील नहीं होने दिया था कि वो बाकी लोगों से अलग दिखती है इसलिए मैनर भी उसे काफी ज़ा पसंद करती थी वो भी ये बात भूल चुकी थी कि वो बाकी लोगों से अलग है जिसके बासकर अपनी बिजनस के वज़े से कुछ दिनों के लिए जकारता चला गया और मैनर उसके आने का वेट करती रही जहां उसने भासकर के लिए भाही लेटर वाला गेम भी बनाया और लेटर के टुकडे करकर के उन्हें होटेल के हर रूम के बेट की नीचे रख दिया पर बहुत दिन बीच जाने के बाद भी भासकर होटेल में वापस नहीं आया तो मैनर ने कुछ जगारता जाकर उसे ढूरने का डिसाइड किया पर जब वो वहाँ पर गई तो भासकर उसे वहाँ पर किसी और लेडी के साथ घूमता हुआ दिखाई दिया दोनों की इंगेजमेंट भी हो चुकी तो और वो लेडी प्रेगनेंट थी यानि कि भासकर ने मैनर को धोका दिया इसलिए अब मैनर का दिल तूट चुका था उसने होटेल में आकर अपनी स्किन को बॉर्डी से अलग करना शुरू कर दिया क्योंकि भासकर ने उसे चीट करकी फील करवा दिया था कि उसे कोई भी एकसेप नहीं कर सकता वो किसी भी लायक नहीं सिर्फ अपनी अपेरेंस की वाजा से इसलिए उसने तीन दिनों तक अपनी स्किन को अपनी बोडी से आलक किया और फिर तीसरे दिन की मिडनाइट को वो दर्ड से तरप तरप कर मारी गई जो सब सुनकर रेनो और अर्डो बहुत साथ डरे हुए होते हैं और दाकांग से पूछते हैं कि अब वो ये सब ठीक कैसे करेंगे तो दाकांग उन्हें बताता है कि उन लोगो को मैनर का तूटा हुआ दिल जोड़ना होगा यानि कि उन्हें मैनर की डिट बॉड़ी ढूड़नी होगी और उस डेथ ऐलिमेंट को किसी लाइफ ऐलिमेंट यानि कि किसी ऐसी चीज़ से जोड़ना होगा जिससे मैनर उन्हें माफ कर दे पर जब वो दोनों से पूछें लग जाते हैं कि वो ये काम कैसे करेंगे तब ही मैनर का घोस दकांग के पीछे पड़ जाता है और वो दकांग को बहुत ही बुरी तरीके से उसके सर को उसकी बॉड़ी से हलक करके मार डालती है जो कि देखते में बहुत ही ज़ादा भयानक था अर्दो और रेना भी उसका अस्री रूप देखकर बहुत ही ज़ादा डर जाते हैं क्योंकि उनके पास अब टाइम भी बहुत कम बचा था सब कुछ पता लगाने के लिए इसलिए रहना बहुत सारा टेंशन में होती है वो इससे बीच अर्दो को भी सब कुछ सच बता देती है कि जब अर्दो और वो दुनों रेशिंशिप में थे तब रहना को पता चला कि उससे कैंसर है इसलिए उसने सर्चरी करवाई जिसकी वज़े से वो कभी भी प्रेग्निन नहीं हो सकती यही वज़ा थे कि उसने उससे ब्रेक अप कर लिया और उससे धूर हो गई यह बोलकर वो यहां से चली जाती है पर तब ही फेकी रिज़र बेट की नीचे पड़े उसकी डाड की कुछ समान पर जाती है उसके अंदर एक बुक थी जिसमें नाम लिखा हुआ था वाइट ऐस एजस्मेन यानि कि उसकी डाड ने मैनर के बार में एक बुक के अंदर लिखा हुआ था फे वो बुक रहना और अर्दो को पढ़ने के लिए दे देती है जिससे कि उन्हें पता चलता है कि असल में भासकर जखार तक किसी बिज़र्स मीटिंग के लिए नहीं गया था बलकि वो मैनर को परपोस करने के लिए उसके लिए एक स्पेशल फ्लार रिंग बनवाने के लिए गया था तकि वो वापस आकर उसे सर्प्राइज दे सके और उसे शादी कर सके लेकिन जैसे वो रिंग खरीद कर शॉप से बहार निकलता है तो एक कार से उसका एक्सिरेंट हो गया और उसे सर के अंदर गहरी चोट आई जिसके वज़े से उसकी मेंविरी चली गई और जिस कार से उसका एक्सिरेंट हुआ था वो गार्णी तो और सुकनीती की थी चुनों ने भासकर को अडॉप्ट कर लिया और उसे अपनी डेट बेटे जानूर का नाम दे दिया इसलिए भासकर जानूर की एंडेंडेटी लेकर उनके साथ रहने लगा पर फिर एक दिन उसे अचानक सब कुछ याद आ गिया कि वो यहाँ पर क्यों आया था उसका नाम भासकर था इसलिए वो उसी वक्त वापस से होटेल में मैनर को ढूणने के लिए आ गया क्योंकि वो भी उसे बहुत साथा प्यार करता था पर जब तक वो वहाँ पर पहुंचा तब तक मैनर की बौडी पूरी तरीके से सर्च चुकी थी ये देखकर भासकर को बहुत साथ दुख हुआ वो हर टाइम यही सोचता था कि काश उसने उसे बता दिया होता कि वो उसे कितने दा प्यार करते हो और वो से शादी करना चाता है ताकि आज वो दोनों साथ में होते लेकिन अब मैनर जा चुकी थी इसलिए भासकर उसे होटेल की अंडर ग्राउंड बनी होई टेनल के अंदर ही ग्रेव बना कर बरी कर देता है उसकी ग्रेव के उपर वही वाइट रिंग वाले फ्लार्स को भी ज्रॉ कर देता है ताकि अब मैनर की आत्मों को शानती मिल सके और उसकी ग्रेव हमेशा उसी जगा पर रहे जहां उन दोनों ने अपनी इतनी सारी और अच्छी मेमरीज बनाई थी इसके बाद भासकर उस होटेल से हमेशा के लिए दूर चला गया क्योंकि वो इस सब याद करके गिल्ट में रहना नहीं जाता था इसलिए वापस से जानूर बन करी रहनी लगा जो सब देखकर रहना और अड्डो का समझ में आ जाता है कि उसके डाड ने तो मैनर को कभी भी धोका नहीं दिया था पर सच जानने से पहले मैनर की मौत हो गई तो अब उन्हें किसी तरीके से मैनर को सच्चाई बतानी होगी तब ही उन्हें दाकान की बात याद आती है कि उन्हें मैनर की डिट बॉर्डी से किसी लाइफ एलिमेंट को जोड़ना होगा और अभी लाइफ एलिमेंट का काम करेगी वो रिंग जोसे वो लोग मैनर की डिट बॉर्डी से जोड़ कर उसका तूटा हुआ दिल जोड़ सकते थे और उसे बता सकते थे कि भास करने उसे सच में बहुत जादा प्यार किया था फिर हम देखते हैं कि अर्दो और रहना दोनों है होटेल की अंडरग्राउंड बन हुए टनल की अंदर ग्रेव को ढोड़ने के लिए पूरी तयारी के साथ चले जाते हैं और अलग-अलग होकर उसे ढोड़ने लग जाते हैं पर मैनर भी उन्हें एक काम इतनी असानी से नहीं करने दे सकती थी वो उनका टाइम वेस करने के लिए अर्दो को पुजेस कर लेती है और फिर अर्दो रहना को एक गलत जगा पर ग्रेव बता कर वहाँ पर खोदने के लिए कहता है दोनों वहाँ पर बहुत देर तक एक बड़ा सा गड़ा भी खोद देते हैं पर उनके हाथ कुछ भी नहीं लगता तब ही रहना रोपकर अपनी डाट की रिंग पर बने होए उस फ्लावर को वहाँ पर बने होए फ्लावर से मैश करके देखती है और उसे पता चलता है कि वो फ्लावर उस रिंग वाले फ्लावर से अलग था तब ही अर्दो जो की पोजेस हालत में था वो रहना को माणने के लिए उस पर अटाक कर देता है पर रहना उससे बचने के लिए भगती है मैनर फिर भी हापर उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी किसी तरीके से अब रहना अर्दो के पेरो पर एक लकड़ी से मार कर उसे इंचर्ट कर देती है ताकि अगर मैनर उसे पोजेस भी करे तब हो उसके पीछे नहाप आए जिसके बाद वो ग्रेव को डूनना शुरू कर देती है जाओ बहुत जादा फ्रस्ट्रेट भी हो गई थी क्योंकि उसके पास अब बहुत ही कम टाइम बचा हुआ था थोड़ी देर में बारा बज़ने वाले थे पर तब ही वो अपना बेट खोलती है जिसमें उससे अपने ग्रान पेरेंस का एक लेटर मिलता है यगर रैना को कोई भी रास्ता ना दिखे तो उससे प्रेयर जरूर करनी होगी क्योंकि गॉड़ी उसके पास आखरी रास्ता है और शायद वो प्रेयर उसकी आखरी प्रेयर भी हो सकती थी इसलिए प्रैना जल्ली से वहाँ पर प्रेयर करती है और वो काफी दुना के बाद प्रेयर कर रही थी दूसरी तरफ फे भी अपने ग्रान्पेरेंस के साथ मिलकर प्रेय कर रही थी ताकि गौड़ी ने प्रोटेक्ट कर सके और असल में बी ऐसा ही होता है क्योंकि रायना को थोड़ी दूर चल कर अवो फ्लार मिल चाता है चाहां पर वो खोदना शूरू करती है तो उसे मैनर का स्केलेटन मिल चाता है पर जैसे वो उसके फिंगर में और रिंग पहनानी लगती है तो मैनर वापस से अर्दो को पोजेस करके वहाँ पर पहुँच जाती है और अर्दो रैना के बाक पर कुलाडी से स्टाप भी कर देता है पर फिर भी किसी तरीके से रैना टाइम से पहले वो रिंग मैनर के हाथ में पहना देती है जिससे कि अब life or death element मिल चुके थे और मैनर के सामने सच्चाई भी आ चुकी थी जिसकी वज़े से अब उसकी सोल को शांती मिल जाती है और मैनर वहाँ से चली जाती है आगे हम देखते हैं कि रैना और अर्दो टरनल से बाहर आते हैं जहां पर सभी लोग मिलकर बहुत साथ एमोशनल होते हैं क्योंकि आखिर में उन्होंने साथ मिलकर सब कुछ ठीक कर दिया था होटेल में भी पुलिस और अम्बिलन्स को बुलाया जाता है क्योंकि वहाँ पर उन्हें दकांग की भी बॉड़ी में ली थी और जो उनके साथ हुआ था उस बार में अर्दो रहना पुलिस को सब कुछ बता देते हैं फिर अर्दो पी रहना से बात करने के लिए आता है उसे जब पता चलता है कि रहना वापसे जकारता जा रही है तो वह उसे कहता है कि वह अब भी उसे प्यार करता है और रही बात बच्चों की और फामली की तो वो और्फन बच्चों को अडॉप्ट कर सकते हैं वो सिर्फ उसके साथ रहना चाता है ये बोलकर वो उसे शादी के लिए प्रपोस भी करता है जो देखकर रहना उसे हाँ कर देती है फिर वो दोनों अब रात को कॉल पर डिसकस करते हैं कि कल वो अपनी शादी के बार में फिए और ग्रान पेरेंट से बात करेंगे क्योंकि अर्दो अभी भी होटेल के अंदर ही रुका हुआ था पर जैसे ही रहना का कॉल कट होता है तो अर्दो को एक और कॉल आता है तो इसे रिसीव करते ही वो हेलो कहता है पर दूसरी तरफ से कोई कुछ नहीं बोलता तब ही अर्दो के सामने रखे हुए मिरर से मैनर निकल कर आती है वो उस टाइम घड़ी के अंदर बारा बज़ रहे थे यानि कि अर्दो की बित्री नैट्स पूरी हो चुकी थी इस सिलब मैनर उसे बारा बज़ दही वो उसकी बोड़ी से पूरी स्केन निकाल कर मार डालती है जब अगले दिन रहना अर्दो को जगाने के लिए आती है तो वो उसे इस हालत में देखकर बहुत सार डर जाती है और रोनी लगती है क्योंकि उन्हों को लगा था कि उन्होंने मैनर को खतम कर दी और उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था जिसके बाद महाँ पर पुलिस बुलाई जाती है और अर्दो की डेट बॉडी को भी लेकर जाया जाता है जो चीज रहना और फे चट से देख रहे थे रहना अभी हाँ पर फे से रोते वे पूछती है कि अगर मैनर को अर्दो को ही मानना था तो उसने फेर रहने को जन्दा के छोड़ा और अब तक वो सच जाने के बाद भी इसी दुन्या में थी जिस पर फे कहते है कि उन्होंने सच्चा ही सामने लाकर उसका दिल तो वापसे हील कर दिया पर मैनर अब भी हो चीज़े नहीं भूली थी जो कि उसके साथ बाकी के लोगों ने की थी यानि कि सिर्फ भासकर के अलावा तो सारे लोग उससे हमीशे से बुरा ट्रीट करते थे तो जब तक वो उससे बदला नहीं ले लेती उससे पहले वो यहां से नहीं जा सकती थी और उसके जाने के भी कोई चांसिस नहीं थे क्योंकि उसने उस रूम में सुसाइट किया था और ऐसा करने वाले लोगों के लिए दूसरी दुनिया में भी कोई जगा नहीं होती वो हमीशे रियल वर्ल्ड में ही फसे रह जाते हैं जैसे कि मैनर उस रूम में हमीशे के लिए फस चुकी थी जो सुनकर रहना थोड़ी शौक हो जाती है क्योंकि उसे समझने आ रहा था कि फे को यह सब कैसे पता चला तबी फे रहना की तरह देखती हैं उसकी आँखे पूरी रेट थी यानि कि मैनर ने उसे पोजेस कर रखा था और अब तक जो कुछ भी वो बोल रही थी वो उसे मैनर बुलबा रही थी जहां वो ये भी कहती है कि भासकर ने उसे रियल लव किया था इसलिए उसने फे रहना को जिन्दा चोड़ दिया और वो उने कभी भी हाम नहीं करेगी क्योंकि वो भासकर की बेटिया है जिसकी बाद फे और रहना अपनी ग्रान पेरेंस के साथ वो होटेल को छोड़ कर जकारता चली जाती है क्योंकि वो होटेल उनके लिए बहुत ही जादा बैड लग था पर उस होटेल को भी अब पुली सीज कर लेती है क्योंकि वहाँ पर इतनी सारी डेट्स हो चुकी थी तो दो पुलिसमेन रात को थर्ड फ्योर पर बने रूम को चेक करने के लिए उस होटेल में आते हैं तो गैस ये थी आज की वीडियो और योप आप लोग कोई वीडियो पसंद आयोगी तो इस वीडियो को लाइक करकर चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा आप से फिर मिलते हैं इसी इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई